है welcome back Google AdWords tutorial class पे आपको मैं स्वागत करता हूं और यहाँ पर आज जानेंगे how to select audience for first Google ads campaign create करने के पहले। तो फ्रेंड आप जान लीजिए कि कैसे आप एक Google Ads कैंपेन क्रिएट करने से पहले आपको जो ऑडियंस है वो कैसे सिलेक्ट करेंगे और इसके लिए आपको क्या जरूरत है, आपको एक गूगल एड अकाउंट की जरूरत है जो पिछले का नाम है गूगल adwords. तो यहाँ पर आप सीख रहे हैं Google PPC ads tutorial class, right. तो यहाँ पर आप जानेंगे ऑडियंस सिलेक्ट करने के लिए। तो फ्रेंड आप देख सकते हो यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप हम लोग सीख रहे हैं, साथ एड कैंपेन चल रहे हैं, इसके साथ साथ जो कैंपेन नेम है सर्च से शॉपिंग है और बास्केटबॉल और प्रोडक्ट नंबर, ये सारे चीज मैं यहाँ पर देना चाहता हूँ, राइट। सो फ्रेंड यहाँ पर देखिए टारगेटिंग एंड ऑडियंस, यहाँ पर मैंने लोकेशन मेंशन कर दिया, लैंग्वेज मेंशन कर दिया और ऑडियंस भी यहाँ पर सिलेक्ट करने वाला हूँ। तो आपको ऑडियंस सिलेक्ट करने के लिए गूगल थ्री मौका आपको देता है। ज्यादा से ज्यादा आइडिया अभी तक ये no audience for yet, selected some audience. तो ये अगर ये करेंगे तो इसके साथ साथ आपको ऑडियंस को भी बारे में आपको और भी डिटेल्स नैरो डाउन हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड यहाँ पर अगर सात सौ ऑडियंस करेंगे तो पहले आपको क्या होगा, कुछ टर्म्स के हिसाब से आपको देना होगा। तो E D U C A A लिखेंगे तो शायद आपको सामने में एजुकेशन के पर्पज जो सारे ऑडियंस आपको जरूरत है वो आपको मिल जाएंगे, राइट। तो आप चाहे तो यहाँ पर एजुकेशन सिलेक्ट कर लीजिए, ओके। अगर आप चाहते हैं कि बैचलर डिग्री है वो सिलेक्ट कर लीजिए। अगर आप चाहते हैं कि जो लोग कंप्यूटर टेक्निकली यूज करते हैं वो मैं उन लोगों को दिखाना चाहता हूँ, राइट। तो C O M P U T R computer, तो ये लिखेंगे तो आपको सामने में और भी बहुत सारे कंप्यूटर के रिलेटेड आ जाएगा। Computer accessories, game console, printer scanner, ये सारे जो ऑडियंस है ये आपको सामने में प्रेजेंटेशन करने वाला है गूगल। अब बात है अगर आप मान के चले कुछ प्रोडक्ट आप सेल करना चाहते हो ऑनलाइन के द्वारा, जैसे आ, हो सकता है आप कंप्यूटर एक्सेसरीज के रिलेटेड, जैसे लैपटॉप, हो सकते हैं गेम एक्सेसरीज, जैसे आ, बहुत सारे गेम्स, जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम, ये सारे चीज, प्रिंटर, उसके साथ साथ जो साउंड बॉक्स है, वाईफाई है, माउस है, कीबोर्ड है, ये सारी चीज अगर आप सेल करना चाहते हो तो आपको परफेक्ट कैटेगरी के हिसाब से आपको ऑडियंस कस्टमाइज करना होगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैं यहाँ पर सर्च करके मैं यहाँ पर कस्टमाइज कर सकता हूँ। तो अगर आप चाहे कि न्यूज चैनल की पोर्टल भी आप टारगेट कर सकते हो तो यहाँ पर आपको न्यूज भी मिल जाएंगे, राइट। सो फ्रेंड ऐसा ही करके आप ऑडियंस को कस्टमाइज कर सकते हैं। अब बारी आती है कि आप मान के चलिए आप ऑडियंस को सिलेक्ट कैटेगरी जो है वो आप समझ नहीं पा रहे, कैसे आप सिलेक्ट करेंगे, कौन सा कौन सा। तो आप चाहे तो यहाँ पर क्लिक कीजिए हुई डेमोग्राफी। तो अगर आप एजुकेशन क्लिक करेंगे तो एजुकेशन का बहुत सारे यूनिवर्सिटी जो है वो आपको सामने मिल जाएगा, जैसे एडवांस डिग्री है, सेकेंडरी स्कूल है, या पूरा आप क्लिक कर सकते हैं, इसके साथ साथ आप पूरा के पूरा दे सकते हैं। फ्रेंड मैं आपको एक इंफॉर्मेशन बताना चाहता हूँ कि आप जितना खूबसूरत एक ऑडियंस कस्टमाइज करके बनाएंगे उसके हिसाब से आपको एड कैंपेन रन होगा और आपका सेल्स ज्यादा से ज्यादा बढ़ेगा। ये ऑडियंस के ऊपर रिलेटेड है कि कौन सा ऑडियंस आपको ज्यादा से ज्यादा कस्टमर बन सकते हैं। आपका एड देखकर ये आपको खुद को एनालाइज और रिसर्च करके देखना होगा। अगर आपने ऑडियंस के बारे में वीडियो नहीं देखा तो प्लीज आप मेरा चैनल पे जाइए, यूट्यूब पे सर्च करने के बाद मेरा चैनल देखिए और यहाँ पर मैंने एक ऑडियंस का बारे में डिटेल्स दे चुका हूँ। अगर आप how to sell product ये वीडियो आप देख लेंगे तो आपको ये इंफॉर्मेशन पता चल जाएगा। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं कि ट्वेंटी थ्री टारगेटिंग है, डायनेमिक्स एड से कैंपेन है, डिस्प्ले, ये सारे के सारे जो डिटेल्स है ये आपको स्टेप बाय स्टेप आपको मिलता रहेगा। तो फ्रेंड आप ये देख लीजिए और इसके साथ साथ आप चैनल सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और यहाँ पर ज्यादा से ज्यादा आपको प्रोफेशनली डिजिटल मार्केटिंग के ऊपर seo, SEO, ppc जैसे लाइक फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम या और भी बहुत सारे डिजिटल मार्केटिंग के seo के रिलेटेड भी आपको वीडियो स्टेप बाय स्टेप मिलते रहेगा। तो आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट पे जाएंगे तो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे कि ये Google Ads tutorial class चल रहे हैं। जैसे यहाँ पर आपको गूगल एडवर्ड एक्सप्रेस को सीखने को मिलेंगे, गूगल माई बिजनेस सीखने को मिलेंगे, प्रोफेशनल seo ट्यूटोरियल और फेसबुक और भी बहुत सारे कुछ आपको इन फ्यूचर और भी ज्यादा मिल जाएंगे। तो चलिए यहाँ पर आपने हु आर यू यहाँ पर भी सिलेक्ट कर लिया। इसके साथ साथ आपने और भी जो बिजनेस है ये आप नैरो डाउन करना चाहते हो तो आप चाहे तो computer accessories, employers, event ticket, gifts and association, home and garden, software development company के अंदर अगर आप क्लिक करेंगे तो सॉफ्टवेयर हो जाएगा। स्पोर्ट्स और फिटनेस लोगों के लिए भी अगर आप कोई भी प्रोडक्ट सेल करना चाहते हो तो आप ऐसे करके आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो फ्रेंड बाय डिफॉल्ट यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको और भी नैरो डाउन करने के लिए आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। पर ऑडियंस सिलेक्ट करने से पहले आप थोड़ा सा और एक इन्फॉर्मेशन ध्यान दीजिए। मान के चले अपने एजुकेशन पर्पस के हिसाब से आपने ऑडियंस चूज किया है, राइट, और उसका जो साफ टर्म पॉलिसी है जो लोग है इतना ही है, पर आपको जो रिलेवेंट कीवर्ड है वो मंथली 20 बेस एड कैंपेन चलता है, राइट। तो यहाँ पर आपने per day ad campaign per day amount आपने लगा दिया, अमाउंट शॉर्टकट में मैंने लिखा कि आपने पंद्रह हजार करके पर डे एड कैंपेन चला दिया। तो देखिए गूगल के पास अगर आप ज्यादा पैसे देंगे पर उसको वहां पर सास कैंपेन सास करने के लिए जो ऑडियंस है वो नहीं है तो आपको ऐड ज्यादा से ज्यादा अच्छा नहीं चलते हैं। इसीलिए आपको क्या होता है, बड़ा ऑडियंस ले लेंगे तो आपको एड कैंपेन सबसे ज्यादा और बेहतर चलेंगे और ऑडियंस के साथ साथ आपको एड कैंपेन भी बेहतर करता है। तो फ्रेंड ये था इंफॉर्मेशन। इसके अगले बार जो वीडियो मिलेंगे इसके साथ साथ आपको और भी डिटेल्स आपको मिल जाएंगे और आप चाहे तो यहाँ पर रीटारगेटिंग करके भी आपको जो बिजनेस है वो आप बढ़ा सकते हो। तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर अगर रीटारगेटिंग करेंगे, जैसे आपका कोई वेबसाइट विजिट किया है या नहीं, ये सारा चीज करने के लिए आप यहाँ पर एक क्लिक करके कर सकते हैं। तो फ्रेंड सास ऑप्शन में जाकर भी आपको ऑडियंस क्लिक कीजिए, ब्राउजर जाके भी ऑडियंस क्लिक कीजिए और आइडियाज अगर है तो वो अलग तरीके से मैं आपको सिखाऊंगा। सो फ्रेंड एड्स ट्यूटोरियल ऐसा ही आपको पर डे वीडियो मिलता रहेगा और ppc new class new Google ads ये तो आपको मिलता ही रहेगा। और इसके बाद बहुत जल्दी से जल्दी आपको यूट्यूब मार्केटिंग के ऊपर भी वीडियो मिलता रहेगा। मुझे पता है बहुत सारे लोग अभी रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि इंस्टाग्राम मार्केटिंग, यूट्यूब मार्केटिंग के ऊपर, यूट्यूब के अंदर कैसे वीडियो बढ़ाते हैं व्यूज या मार्केटिंग करते हैं या प्रमोशन करते हैं, ये सारे चीज दिखाने के लिए प्लीज आप वीडियो बनाए। तो मैं उन लोगों को बोलना चाहता हूँ कि हाँ, मैं जरूर आप लोगों के लिए ही वीडियो बनाता हूँ और मेरा जो मेहनत है आप लोगों के लिए ही है। आप लोग थोड़ा सा मुझे टाइम दीजिए, जल्दी से जल्दी इंस्टाग्राम, यूट्यूब मार्केटिंग, seo, ppc तो चल रहे हैं और इसके साथ साथ डिजिटल मार्केटिंग के ए टू जेड लेवल के जो कोर्स है वो आपको मिलते रहेगा और बिल्कुल फ्री रहेगा। तो फ्रेंड मेरा साथ जुड़े रहिए और मैं कोशिश करूंगा आपको पर डे वीडियो देने के लिए। फ्रेंड अगर वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज आप कमेंट भी कर दीजिए, अगर बुरा भी लगता है तो डिसलाइक कर दीजिए, क्योंकि आने वाला जो फ्यूचर जो वीडियो मिलेंगे उसके साथ साथ मैं और भी खुद को सुधार लूंगा। तो फ्रेंड थैंक यू, अपने इंपॉर्टेंट टाइम दिया इसलिए बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ, तब तक आप हैप्पी रहिए, खुशी रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।